All your confusions will be cleared in this video related to CS professional, right? So CS executive में बहुत बढ़िया रिजल्ट हुआ है। मैं आपको बता दूं, अगेन अगेन MEPL में सबसे ज्यादा ऑल इंडिया रैंकर्स आए हैं। वापस से हमारे यहां से रैंक 1 आया है, which means last 4 term से ऑल इंडिया रैंक 1 का, लास्ट 4 टर्म से भाई हैट्रिक भी नहीं बोल सकता, तो लास्ट 4 टर्म्स हो गया भाई। So it the credit goes to my students hard work, your belief in the classes and our team work. अब बारी है प्रोफेशनल का। भाई प्रोफेशनल में, cs professional में बहुत सारे बच्चों को डाउट आ रहा है कैसे होगा क्या होगा। ये वीडियो पूरा देख लो, आपका सारा डाउट्स क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद भी अगर कोई डाउट रहेगा वीडियो देखने के बाद, हाँ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। और, आ, cs professional का नए बैचेस सर आप लोग कब से स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैं बता दूं cs professional का हमारे यहाँ पर जो नए बैचेस हैं वो 16 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, 16 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। सारे सब्जेक्ट लाइव रहेंगे क्या? ये पॉसिबल हो सकता है क्या? बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि एक एक सब्जेक्ट में, एक एक सब्जेक्ट में 70-70 लेक्चर्स आर there, ठीक है। तो cs professional में सर हमें ओल्ड syllabus देना है कि new syllabus? भाई दिसंबर 23 में अगर आपका ड्यू है, दिसंबर 23 में, जून 23, दिसंबर 23 में न्यू है ही नहीं भाई। दिसंबर 23 के लिए ओल्ड syllabus है। new syllabus का तो पहला एग्जाम होगा जून 2024 में। तो सर हम लोग जून 24 में दे क्यों खराब कर रहे हो भाई? छह महीना, छह महीना का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो भाई दिसंबर 23 के हमारे नए बैचेस चालू हो रहे हैं कब से? 16 मार्च से। टोटल आपके 9 पेपर्स है। Out of 9 papers, out of 9 papers आपको 5 पेपर्स जो हैं, 5 पेपर्स वो लाइव मिल जाएंगे और 4 पेपर्स जो हैं, 4 पेपर्स आपको लेटेस्ट करंट बैच के रिकॉर्डिंग मिलेंगे जो आपको करना है। इससे क्या होगा, लाइव और रिकॉर्डिंग का मिक्सचर रहेगा, ठीक है। जो जैसे एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है सीआरआई, वो हम लोग लाइव स्टार्ट करेंगे। सीआरआई मैं लाइव स्टार्ट करूंगा 16 मार्च से। टैक्सेशन आपको लाइव मिलेगा। इसके अलावा आपका जो इंसॉल्वेंसी का पेपर है वो आपको लाइव मिलेगा, एमसीएस का पेपर आपको लाइव मिलेगा, ठीक है। इस तरीके से आपका 4 से 5 पेपर आपको लाइव मिल जाएगा और 4 पेपर आपको करंट एकदम ताजा ताजा फुल्ली अमेंडेड, उसके बाद और कोई अमेंडमेंट नहीं है, आपको नहीं करना अलग से अमेंडमेंट, वो आपको रिकॉर्डिंग मिलेगा। तो इस तरीके से क्या होगा ना, आप हमारे साथ डेली 2 से 3 लाइव लेक्चर कर सकेंगे और मोटिवेटेड रह सकेंगे और खुद से घर में, अ, अपने पेस पर 1 या 2 रिकॉर्डिंग देख सकेंगे, ताकि आपका syllabus एग्जाम के 2 से 3 महीना पहले कंप्लीट हो जाए। क्लियर है सर? बहुत बढ़िया से समझ में आ गया सर, कोई दिक्कत नहीं है हम लोग को सर। अब बहुत सारे बच्चे ओल्ड और new syllabus में कंफ्यूज हैं। अरे भाई क्यों कंफ्यूज हो? new syllabus का जो हम लोग बैच स्टार्ट करेंगे, मैं आपको बता दूं वो जून 2024 के लिए रहेगा, जून 2024 के लिए। क्यों? क्योंकि उसके पहले new syllabus हो ही नहीं रहा है। लेकिन सर ओल्ड syllabus सर अगर दिसंबर 23 में हम लोग का एग्जाम है और नहीं क्लियर हुआ तो पहला बात ऐसा नहीं होगा, MEPL में आप पढ़ोगे आपका क्लियर होगा, ये गारंटी है। इंस्ट्रक्शन फॉलो करोगे तो गारंटी है, पास करोगे ही करोगे।
दिसंबर 23 में बाई चांस मान लो आपको लग रहा है नहीं हमें नहीं देना ओल्ड सिलेबस में, तो भाई ओल्ड सिलेबस के तो एग्जाम कंटिन्यूड रहेंगे, जून 2024 में भी होगा, दिसंबर 2024 में भी होगा। और इसके अलावा बहुत बार देखा गया है कि आईसीएसआई जो है ना और टर्म्स जो एक्सटेंड कर देता है। मिनिमम, मिनिमम जून 23, दिसंबर 23, जून 24, दिसंबर 2024 तक तो है ही है ओल्ड सिलेबस। समझ में आ गया सर? सर चेंजेस क्या सर ओल्ड और न्यू सिलेबस में? सर चेंजेस क्या सर बताइए ना सर। बात बात लोग समझाते हैं, हम लोग समझते नहीं, आप ही की भाषा में समझेंगे, समझा रहे हैं। न्यू सिलेबस को सच बताएँ इजी कर दिया गया है, बर्डन थोड़ा सा कम करने का कोशिश किया गया है। पहले ओल्ड सिलेबस के अंदर 9 पेपर्स हुआ करते थे, उसमें से 2 पेपर जो है वो डिलीट हो गया है अंडर न्यू सिलेबस। मतलब न्यू सिलेबस में केवल 7 पेपर है और 2 ही मॉड्यूल है। न्यू सिलेबस के अंदर 2 ग्रुप है, ग्रुप 1 में आपके 4 पेपर है, ग्रुप 2 में आपके 3 पेपर है, 4 और 3 7 पेपर। तो 2 सब्जेक्ट कौन कौन सा डिलीट हुआ है बताएँगे जो ओल्ड सिलेबस में था अब न्यू में नहीं है? टैक्सेशन का पूरा पेपर डिलीट, तो टैक्सेशन में तो अकेले ही यार 150 क्लास रहता था, वो डिलीट हो गया। इसके अलावा RCD resolution of corporate disputes का पेपर डिलीट हो गया। तो 2 पेपर डिलीट कौन कौन सा हुआ? Tax and RCD resolution of corporate dispute, ये 2 पेपर डिलीट हो गया न्यू में। तो पहले ओल्ड में 9 था, अब न्यू में कितना है? 7 है, ठीक है। बट मैं आपको बताऊँ <laughs> ऐसा नहीं है कि सिलेबस बहुत ज्यादा कम हो रहा है। अच्छा, बात बाकी जो 7 पेपर है 95% सेम ही है और सिलेबस बहुत ज्यादा कम हो रहा है, ऐसा नहीं है। अब जैसे resolution of corporate dispute delete हो गया ना, लेकिन आरसीडी जो डिलीट हुआ है ना, आरसीडी का पोर्शन जो है ना बाद बाकी न्यू सिलेबस के सब्जेक्ट्स के अंदर बढ़ा दिया गया। खाली एक ही रिलीफ है टैक्स का, और वो भी टैक्स न्यू सिलेबस के अंदर इलेक्टिव पेपर है। बट, uh, मैं, मैं तुम लोग को जानता हूँ, तुम लोग को इलेक्टिव पेपर में टैक्स जो है वो 0.01% बच्चे लेंगे। तो मैं आपको बता दूँ कि टैक्स एक मेजर जो है, अ, रिलीफ है पढ़ाई वाइज, स्टडी वाइज, कि टैक्सेशन जो है न्यू सिलेबस में नहीं है। अदरवाइज तो सर इसके लिए हम लोग को जून 24 में डेफर कर देना चाहिए कि पागल हो क्या भाई, ऐसा क्यों कर रहे हो भाई, ऐसा बिल्कुल मत करो। दिसंबर 23 में तुम्हारा अगर टर्म है तो तुम दिसंबर 23 में ही दो, ठीक है ना। और इंस्टीट्यूट क्या करता है, जब, अ, कोई भी ओल्ड सिलेबस जाने वाला होता है ना, तो बच्चों को भी जो है ना थोड़ा सा लीनियंट चेकिंग करके क्लियर कर देता है। You understand, stock clearance sale बोलते हैं इसको। तो भाई, अ, मेक श्योर कि आप अपना टर्म जो है बेकार का डेफर ना करें। अब देखो भाई, प्रोफेशनल में, प्रोफेशनल में जैसे मैंने आपको बताया जो एग्जिस्टिंग सिलेबस है और जो न्यू सिलेबस है उसमें फर्क क्या है। न्यू सिलेबस जून 2024 में पहले एग्जाम होगा और एग्जिस्टिंग सिलेबस चलते रहेगा, ठीक है। दिसंबर 23 में भी है, जून 24 में भी है, दिसंबर 24 में, और आईसीएसआई चाहे तो एक्सटेंड करता ही है, पास्ट हिस्ट्री तो ये बोलता है। एग्जिस्टिंग सिलेबस में जिसमें आपका टर्म ड्यू है और जो हम लोग बैच स्टार्ट करने वाले हैं ना, हम आपको बता दें जो हम लोग बैच स्टार्ट करने वाले हैं ना, उसमें सबसे पहले हम लोग वही सब पेपर लेंगे जो ओल्ड और न्यू सिलेबस में कॉमन है, तो टेंशन का बात, बात बिल्कुल भी नहीं है। जैसे सीआरआई, corporate restructuring इंसॉल्वेंसी, ये कॉमन है, corporate restructuring insolvency common paper है, ठीक है ना। तो हम लोग इसी से स्टार्ट करेंगे जो ओल्ड और न्यू दोनों में। चलो, ओल्ड सिलेबस में मॉड्यूल 1 में आपके 3 पेपर है, ओल्ड सिलेबस में मॉड्यूल 1 में आपके 3 पेपर है। जीआरएमसी बोलते हैं इसको, governance risk management compliance and ethics, GRMC, इसमें कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बारे में आप पढ़ते हैं, ठीक है। अब ये पेपर न्यू सिलेबस में पूरा सेम है।
फिर tax law, tax law new syllabus में हट गया। फिर ड्राफ्टिंग का पेपर जो है पूरा सेम है, drafting pleading appearance, drafting pleading appearance, clear है? Old syllabus versus new syllabus चल रहा है। तो जीआरएमसी का पेपर सेम है, टैक्स हट चुका है, ड्राफ्टिंग का पेपर सेम है, ये हो गया। मॉड्यूल टू में अगर हम लोग आ जाएं बेटा, मॉड्यूल टू में अगर आ जाएं, मॉड्यूल टू में एक पेपर है कंप्लायंस मैनेजमेंट का। क्या चीज का? Compliance management and due diligence का। तो यहां पर भी आपके new syllabus में compliance management and due diligence, ठीक है। ऑडिट मतलब सेक्रेटरियल ऑडिट, तो compliance management, audit and due diligence same है। corporate restructuring इंसॉल्वेंसी पहले भी था, अभी भी है। रेजोल्यूशन ऑफ कॉर्पोरेट डिस्प्यूट पहले था, अब डिलीट हो गया, लेकिन इसका जो पोर्शन है बाद बाकी सब्जेक्ट new syllabus में ऐड हो गया। फिर एक पेपर आपका है funding and listing, funding and listing को इन्होंने कर दिया corporate finance and strategic management, ठीक है। फिर एक पेपर आपका मल्टी डिसिप्लिनरी केस स्टडी था, वो हट चुका है, लेकिन उसके जगह आपको पहले एक इलेक्टिव होता था ओल्ड syllabus में, ओल्ड syllabus में पहले एक इलेक्टिव पेपर सेलेक्ट करना पड़ता था, अभी आपको दो इलेक्टिव पेपर सेलेक्ट करना है। ग्रुप वन में भी एक इलेक्टिव पेपर है, ग्रुप टू में भी एक इलेक्टिव पेपर है। इलेक्टिव पेपर मतलब क्या होता है? इलेक्टिव पेपर मतलब ये होता है, इलेक्टिव पेपर मतलब ये होता है दोस्तों, ये देखो, ये देखो दोस्तों, इलेक्टिव पेपर मतलब आप पूछ रहे हैं ना, ये देखो। तो मतलब एक बार फिर से समझ लो, ओल्ड syllabus और new syllabus. ओल्ड syllabus में नाइन पेपर्स है, new syllabus में सेवन पेपर है। क्या डिफरेंस है? टैक्स हट गया, आरसीडी हट गया, बस यही डिफरेंस है। और अब इलेक्टिव पेपर जो है ना, new syllabus के अंदर दो इलेक्टिव पेपर है, elective one, elective two. Group one में आपको कोई भी एक इलेक्टिव पेपर सेलेक्ट करना है ये चारों में, और ग्रुप टू में आपको ये चारों में कोई भी, ये पांचों में कोई भी एक इलेक्टिव पेपर सेलेक्ट करना है। मैं आपको बता दूं, बिना कुछ सोचे आप ग्रुप वन में जो इलेक्टिव पेपर सेलेक्ट करेंगे ना, ग्रुप वन में जो आपको इलेक्टिव पेपर सेलेक्ट करना चाहिए वो आपको सिलेक्ट करना चाहिए बेटा, आने वाला जमाना को देख करके मैं बात कर रहा हूं, भेड़ बकरी के रेस में मत चलना। आने वाला जमाना है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, देख रहे हो ना चैट जीपीटी क्या धूम मचा रहा है, डेटा एनालिटिक्स, साइबर सिक्योरिटी लो, तो यही वाला पेपर आपको सिलेक्ट करना चाहिए, ठीक है। और दूसरा वाला जो इलेक्टिव पेपर आपको सिलेक्ट करना चाहिए वो है इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी, क्योंकि सीएस जो है आगे जाकर के इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल बनता है, ठीक है। और ये वाला पेपर में आपको जो है ना सीआरआई जो हम पढ़ाएंगे ना, corporate restructuring इंसॉल्वेंसी, उससे भी काफी मदद मिल जाएगा इस पेपर में, मतलब कम पढ़ना पड़ेगा, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट ऑलरेडी सीआरआई में कवर हो जाएगा। That's it from my side. तो आपको मैंने एकदम कंक्लूजन दे दिया है कि दिसंबर 23 में जिन लोग का एग्जाम है वो ओल्ड syllabus के हिसाब से पढ़े, जून 24 में अगर एग्जाम है तो new syllabus के हिसाब से पढ़े। हमारे यहाँ MEPL में जो बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं वो सिक्सटीन्थ मार्च से चालू हो रहे हैं, और जो हम लोग सब्जेक्ट्स चालू करेंगे ओल्ड syllabus और new syllabus का पहले जो कॉमन सब्जेक्ट्स है वही चालू करेंगे। इसके अलावा जो सब्जेक्ट्स ओल्ड syllabus करेंगे उन लोग को ओल्ड syllabus के हिसाब से मिलेंगे और new syllabus वाले बच्चों को new syllabus के हिसाब से मिलेंगे। That's it from my side. Sir कुछ डिस्काउंट ऑफर वगैरह बता दीजिए, ऐसा हो सकता है? नहीं है, बिल्कुल है। जो सीएस एग्जीक्यूटिव में ऑल इंडिया रैंक लेकर के आए हैं, कहीं से भी पढ़ करके, सेल्फ स्टडी करके, हमारे यहाँ पढ़ करके cs professional में हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप है, उनको एक भी रुपया फीस नहीं देना है। बाद बाकी बच्चे जो क्लियर किए हैं सीएस एग्जीक्यूटिव वो भी डिजर्व करते हैं स्कॉलरशिप। अप टू फोर्टी परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप प्रोमो कोड सीएस लगा देंगे। देखो हम प्राइस पे कंपीट नहीं करते, हम कंपीट करते हैं क्वालिटी एजुकेशन पर। इतना मेरा आपको गारंटी है कि अगर आप हमारे यहाँ पर पढ़ेंगे आपका पूरा आईसीएसआई मॉड्यूल कवर होगा, क्योंकि हम लोग स्टेट आईसीएसआई मॉड्यूल से पढ़ाते हैं। सब नोट्स आपको कॉपी में लिखवाएंगे, इतना मोटा मोटा आपका कॉपी भर जाएगा ताकि एग्जाम्स में आप पैनिक ना करें, फटाफट आपका रिवीजन हो सके और आप ऑल इंडिया रैंक जो है वो हासिल कर सके। ये आपका लास्ट एग्जाम है, इसमें आप अगर एग्जीक्यूटिव क्लियर किए ना तो हाई चांसेस है कि आपका प्रोफेशनल में ऑल इंडिया रैंक आ सकता है। तो हम लोग कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, ये हमारा भरोसा आपको है कि आपका सीएस बनाने का जिम्मेदारी मेरा है। और अब हम इससे ज्यादा क्या बोले। Thank you so much. Website पर जाकर के कोर्स बुक कर लीजिए, triple W dot M E P L classes dot com. Thank you.